आज मैं खड़ी हूं छत्तीसगढ़ के पावर कैपिटल कोरबा में और जहां मैं खड़ी हूं वो स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड का प्लांटेशन एरिया हुआ करता था। यहां पर आज भी मास्टर प्लान के हिसाब से प्लांटेशन होना चाहिए, यहां पे पेड़ पौधे होने चाहिए, लेकिन जो आप दूर दूर तक देख पा रहे हैं यहां पर पेड़ नहीं बल्कि फ्लाई ऐश है। एनवायरमेंटल फ्रेंडली यहाँ पे कोई चीज नहीं है जहां तक नजर जाती है। और ये जो धूल मिट्टी उड़ाता हुआ ट्रक जा रहा है ये बिल्कुल फ्लाई ऐश का धूल उड़ाता हुआ जा रहा है। ये वही फ्लाई ऐश है जो कोल को ट्रीट करने के बाद बाय प्रोडक्ट बनकर निकलता है। और जहां मैं आज खड़ी हूं कोरबा में, वो बिगेस्ट लार्जेस्ट यहाँ का रिजर्व, कोल रिजर्व है पूरे एशिया का, और इसकी भरपाई यहाँ के लोग अपने हेल्थ की, अपने स्वास्थ्य की आहुति देकर निभाते हैं। इनफैक्ट हमारे साथ एक एनवायरमेंटलिस्ट हैं यहाँ पर बात करने के लिए, वो हमें बताएंगे कि ये फ्लाई ऐश जो यहाँ पर ओपनली ऐसे फेंका जा रहा है और कहा जा रहा है कि ये लो लाइंग एरिया है, बट ये किसी लिहाज से मैं आपको बता दूं ये लो लाइंग एरिया नहीं है। यहाँ पर जहां तक नजर जाती है फ्लाई ऐश उड़ते हुए नजर आता है। हम यहाँ पर आते हैं, हमें इरिटेशन होती है हमारे आंखों पर और हमारे गले में दर्द होना शुरू हो जाता है। हमारे साथ लक्ष्मी चौहान जी जुड़ रहे हैं, बताएंगे कि ये फ्लाई ऐश यहाँ पर क्यों है और बिल्कुल यहाँ पर इस फ्लाई ऐश होने की वजह क्या है। आप हमें बताइए, कोरबा के हम ऐसे इलाके में खड़े हैं जहां पे चारों ओर प्लांट्स है, जहां तक नजर जाती है प्लांट्स है, लेकिन जहां तक नजर जाती है फ्लाई ऐश भी हमें देखने को मिल रहा है। और ये बिल्कुल दिल्ली जैसा माहौल है। दिल्ली में भी जब हम रहते हैं तो हमारे आंखों में और गले में इरिटेशन होती है, यहाँ पे भी मुझे वही महसूस करने को मिल रहा है और ये सिर्फ और सिर्फ फ्लाई ऐश की वजह से हो रहा है। आप मुझे इसकी पूरी कहानी बताइए कि ये फ्लाई ऐश यहाँ पर क्यों है और यहाँ पर इसको नहीं रहना चाहिए अकॉर्डिंग टू 1999 का नोटिफिकेशन जो आया था।
एज पर नोटिफिकेशन इनको 100% यूटिलाइजेशन करना चाहिए, इनको एस डाइक में भी इनको डंप नहीं करना चाहिए और यहाँ इस पहले खासकर इस जगह में तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए।
जी। जी। जी।
और एज पर नोटिफिकेशन जो लो लाइन का परिभाषा है, लो लाइन यानी जो प्राकृतिक तौर पे जो गड्ढे हैं उसमें डालना है, ये नहीं कि आप कहीं किसी भी जमीन पे आप खोद तो उस पर डाल दो।
हाँ। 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 जी।
और इस जगह पे जो जो फ्लाई ऐश डंप किया जा रहा है ये तो पूरी तरह अनलीगल है, ये पूरी तरह गैर कानूनी है।
हाँ। हाँ।
अब तो मान लीजिए हम जैसे देख रहे हैं जो भी पर्टिकुलर कोरबा शहर में जो जो नेशनल स्टैंडर्ड है पर्टिकुलर मैटर 2.5 और पर्टिकुलर मैटर 10 का जो नेशनल लिमिट है 60 और 100 का, कहीं भी किसी भी परिस्थितियों में वो स्टैंडर्ड पे कोरबा शहर का एयर क्वालिटी का मानक नहीं रहता है।
हाँ। हाँ।
तो हम, हम आप ये मान लीजिए कि कोरबा शहर के लोग कि जो सांस ले रहे हैं वो जहर जहर के तौर पे ले रहे हैं, उनके स्वास्थ्य पे बहुत ज़्यादा असर होता है।
हम्म। हम्म।
आप कोरबा के आप उसको हम क्योंकि इसको स्टैब्लिश नहीं कर पाते हैं कि क्योंकि जो आप किसी भी चीज़ को इस्टेब्लिश कर रहे हैं, जैसे आप, आप किसी को सर्दी होता है तो हम इसको इस्टेब्लिश करते हैं कि भाई इसके कारण सर्दी हुआ है, लेकिन पॉल्यूशन से कोई बीमारी हो रहा है इसको इस्टेब्लिश करने का तरीका नहीं है।
हम्म। जी। हाँ।
लेकिन आप उसको दूसरे तरीके से इस्टेब्लिश कर सकते हैं कि पहले होता ये था कि कोई आदमी एक बार हॉस्पिटल जाता था, लेकिन ड्यू टू पॉल्यूशन वो अब साल में दस बार जा रहा है।
हाँ। हाँ। हम्म, हम्म।
ये हो रहा पॉल्यूशन के कारण पे हो रहा है।
हम्म, हम्म।
ये ये यही चीज़ को हम बार बार बोल रहे हैं कि पहले के भी जो जो नेशनल स्टैंडर्ड्स हैं एयर पॉल्यूशन के, वाटर पॉल्यूशन के, इनको पहले हंड्रेड परसेंट लागू किया जाए, उसके बाद ही हम हम भी बोल रहे हैं कि जब तक जब तक रिन्यूएबल एनर्जी का हंड्रेड परसेंट सोर्स नहीं डेवलप हो जाता, आपको फासिल फ्यूल पर रहना पड़ेगा, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप लोगों के जीवन के साथ में खिलवाड़ करें।
हम्म। बिल्कुल। 1999 के जो नोटिफिकेशन की मैं बात कर रही हूँ, अभी रिसेंटली उसी के बेसिस पे बालको ने एक लेटर भी लिखा था नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल को, कहा था कि उन्हें ऐसी जगह मुहैया कराई जाए जिसमें फ्लाई ऐश डाला जा सके। लेकिन आज की डेट में ये सारे प्लान्स मिलके, यहाँ पे, अ, एनटीपीसी है, बालको है, सीएसईबी ई, सीएसईबी वेस्ट, ये सारे प्लान्स है, थर्मल प्लान्स है जो फ्लाई ऐश की कॉन्ट्रीब्यूशन में अपना पूरा योगदान दे रहे हैं, कहीं ना कहीं वो पूरा कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं इस चीज़ को लेकर। लेकिन यहाँ के जो लोग हैं वहाँ इनको लंग्स की बड़ी दिक्कतें हो रही हैं, काफ़ी ज़्यादा लंग प्रॉब्लम्स हो रही हैं, आंखों, उनकी आंखें कमज़ोर हो रही हैं, ये फ्लाई ऐश की ही देन है। आप मुझे ये बताइए कि बिल्कुल इस तरह से जब ये डंपिंग होती है तो आसपास के, जैसे हम देख पा रहे हैं यहाँ पे आसपास लोग रहते हैं, इन लोगों को क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ता है पहले, और दूसरा एनवायरमेंटल, ये कितना बड़ा एनवायरमेंटल हैजर्ड है, कितना ज्यादा ये एनवायरमेंट के लिए खराब है। आज हम क्लाइमेट चेंज की बातें करते हैं, लेकिन क्लाइमेट चेंज की जब हम बातें करते हैं और ये सारी चीजें देखते हैं तो उसके काफी विपरीत होती
देखिए, पूरे, पूरे वर्ल्ड में इस बात चल रही है कि फासिल फ्यूल को बंद करना है, और मैं इसका एक ही बता दूँ कि price of fly ash price of power है।
है। जी।
और रही बात इसका, अगर अभी तत्कालिक तौर पे कोई सॉल्यूशन है तो मैंने बताया कि आपने जैसे बोला कि ये हम पूरे इंडिया का सब 25% कोल कहीं से निकलता है तो कोरबा से निकलता है। 99 का नोटिफिकेशन यही भी कहता है कि आपको bottom to bottom weight to weight, वो, वो कोयले निकालने के साथ में ओवरबर्डन भी निकलता है, तो ओवरबर्डन के साथ में उसी कोल माइंस में इस फ्लाई ऐश को मिलाना है और तत्कालिक तौर पर यही सोल्यूशन है और उस पर अमल नहीं किया जा रहा है। जबकि एस ने एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट में 20 से 24 करोड़ का अपना गारंटी भी जमा करके रखा है और इस पर ही अमल किया जा सकता है। और ये जो अभी, अभी जो किया जा रहा है कि कहीं खेत पे फेंक दिया जा रहा है, कहीं पे किसी के बाड़ी में डाल दिया जा रहा है, कहीं, कहीं प्लांटेशन एरिया में डाल दिया जा रहा है, ये सरासर अनलीगल है। एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को और सेंट्रल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट को आपस में कोऑर्डिनेशन करना चाहिए और एस के जो अबंडेंट माइंस है, अबंडेंट माइंस हैं, माइंस हैं और जो ऑपरेशनल माइंस हैं उसके साथ ओवरबर्डन के साथ हम मिला के इसको बैकफिल करना चाहिए। यही इसका सॉल्यूशन है फिलहाल, और इसका दूसरा कोई सॉल्यूशन नहीं है। नहीं तो ये लोगों के, यहाँ के लोगों के जीवन के साथ में बहुत ज़्यादा खिलवाड़ है। और अभी भी आ, जो स्टेट गवर्नमेंट का एक हेल्थ रिपोर्ट है जिसमें हमने हमारे साथ मिलकर सर्वे हमने किया था, जिसमें बात सामने, सामने आई थी। अब मैं वो रिपोर्ट आपको उपलब्ध करा दूंगा, जिसमें इस बात एकदम सही है कि बच्चों यहाँ के, यहाँ के बच्चों के हेल्थ, हेल्थ में बहुत ज़्यादा असर है, स्किन की डिजीजेस है, सांस की बीमारी है, ये कॉमन फैक्टर्स है यहाँ पे, ये कॉमन फैक्टर्स है यहाँ पे। ये तो ये असर तो पड़ा और आने टाइम में स्थिति और भी ख़राब होगी।
आने वाले इस टाइम में स्थिति और भी खराब होगी। यहाँ पे बाजू में एक नाला भी है, जहां तक मैं देख पा रही हूँ, बाजू में एक नाला है, फ्लाई ऐश मिलके उस व-, नाले में जाता है। ये नाला सारे वाटर बॉडीज को पोल्यूट करते हुए चले जाते हैं, तो ये बिल्कुल हवे में, हवे में तो जा ही रहा है फ्लाई ऐश क्योंकि बहुत महीन होता है, लेकिन वाटर बॉडीज में भी जा रहा है। और जो 99 के नोटिफिकेशन की हम बार बार बात कर रहे हैं उसमें ये साफ लिखा हुआ है कि 100% यूटिलाइजेशन करना है सारे पावर प्लांट्स को फ्लाई ऐश का मिल-, मिलकर। 2024 तक उनको एक डेडलाइन भी दी गई है, जो पहले 2014 हुआ करती थी उसे बढ़ा बढ़ा के 2024 कर दी गई है।
तो आप मुझे बताइए, वाटर बॉडी भी पॉल्यूट हो रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं पूरे आ, पूरे सिस्टम को, एनवायरनमेंट के पूरे सिस्टम को, प्रकृति को हर तरह से चोट पहुंचा रहा है।
सिस्टम को बिल्कुल यही पानी जाके आगे हसदेव नदी मिलती है और वही हसदेव नदी कहीं ना कहीं सारे पावर प्लांट वाले अपने वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के थ्रू अपने हाउस जो टाउनशिप में हैं वहाँ पहुँचा रहे हैं पानी पीने के लिए। तो आप वो पानी ट्रीटमेंट हो रहा है, कितना ट्रीटमेंट हो रहा है, पीएच लेवल कितना आप साफ कर पा रहे हैं, और वो आप दोनों तरफ से आप ग्राउंड वाटर को भी बर्बाद कर रहे हैं, ये ग्राउंड वाटर पे ही जाएगा। आप खोद के अगर ज़मीन में फ्लाई ऐश डाल रहे हैं और कहीं पे स्टडी हुआ था, ये आईटी कलकत्ता ने किया था और एक बार आईटी नाग एनजीटी नागपुर ने कमेंट किया था कि ये न्यूक्लियर वेस्ट से ज़्यादा खतरनाक है।
बिल्कुल,
न्यूक्लियर वेस्ट से जो फ्लाई ऐश वेस्ट है वो ज़्यादा खतरनाक है, इसके रेडिएशन इतना खतरनाक है, खतरनाक है।
जैसे कि इन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण बात कही कि न्यूक्लियर वेस्ट जो निकलता है उससे ज़्यादा खतरनाक है, इसके रेडिएशन बच्चों के लिए, आने वाली जनरेशन जो है बच्चों की, वो खराब करेंगे। इनफैक्ट यहाँ पे हम बच्चे भी देख पा रहे हैं, जैसे कि हम बात कर रहे हैं, बाजू में ये सारे बच्चे हैं जो यहीं आसपास की बस्ती से आते हैं और बिल्कुल ये उनके हाथ पैर आप देख सकते हैं पूरे फ्लाई ऐश से दब दब चुके हैं और पूरे कवर्ड है फ्लाई ऐश से, और ये बच्चे इस फ्लाई ऐश के साथ ही खेलते हैं। आप इमेजिन करिए, आप एक बार इस चीज़ को सोच के देखिए कि किस हिसाब से ये अपने हेल्थ के साथ खिलवाड़ करें। इन्हें पता भी नहीं है कि फ्लाई ऐश क्या है, फ्लाई ऐश इनके हेल्थ पे किस तरह से असर डाल रहा है, लेकिन गवर्नमेंट आंख मूंद कर बैठी हुई है। और हमेशा से आ, हमें ये भी एक जानने को एक मौका मिला है, एक इन्फॉर्मेशन हमें ये भी मिली है कि चीफ मिनिस्टर भूपेश बघेल एक पिटिशनर थे कि ये फ्लाई ऐश का यूटिलाइजेशन जल्द से जल्द हो जाए, लेकिन सीएम बनने के बाद चार साल हो गए उनके टेन्योर को, आज तक ये जगह बिल्कुल वैसे की वैसे ही है और ऐसे कई सारे एरियाज कोरबा में बन चुके हैं जो लोगों को, उनकी हेल्थ को बिल्कुल डायरेक्टली ठेस पहुंचाते हैं। यहाँ राखड़ होने से आपको क्या तकलीफ होती है? सांस की तकलीफ होती है, सांस लेने में गले में दर्द होता है, आंखों में तकलीफ होती है,
हाँ, हल्का हल्का होथे, लेकिन घर द्वार सब में राखड़ पड़ जाथे, कपड़ा लत्ता खाना पीना सब में राखड़ पड़ जाथे।
स्वास्थ्य में क्या गड़बड़ी मिलती है आपको?
स्वास्थ्य में आँखी मतलब जब रेंगथन बुलथन तब यदि राखड़ उड़ियाथे तब थोड़ा ऐसे से परेशानी होथे।
हाँ,
और सांस में सुबह सो के उठथन तब मतलब थोड़ा सा खरखरा गला खरखराहट पैदा होथे।
खरखराहट होती है। गर्मियों में तो और भी बेकार हालत होती होगी, गर्मियों में तो और भी उड़ता है, तो गर्मियों में क्या क्या होता है?
हाँ, होती है। एमे जल्दी से जल्दी मिट्टी डाल देवे राखड़ में, वो अच्छा रही।
हाँ
मिट्टी मतलब बराबर से कि राखड़ मतलब उड़ियाना बंद हो जाए।
हाँ।
अंदाज़ा लगाने से रेस्पिरेटरी डिजीज़ की प्रॉब्लम तो नहीं कहूँगी, लेकिन ऑन एन एवरेज चार से पाँच पेशेंट ज़रूर रहते हैं जो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम के लिए रहते हैं। अब जो बॉडी डिफेंस जिनका बहुत उत्तम रहता है उनको शायद नहीं हो पाता, लेकिन normally most of the people जो प्रेग्नेंट है, जो थोड़ा सा हेल्थ इश्यूज़ है जिनके, जिनको कुछ कोमॉर्बिडिटीज़ है जैसे डायबिटीज़ है, ये है, इन लोगों को तो प्राय प्राय रेस्पिरेटरी डिजीज़ रहती है और खांसी से पीड़ित रहते हैं, खास करके सर्दी के मौसम में और बरसात के मौसम में जब डस्ट उड़ नहीं पाती है।
डस्ट लोअर लेवल पे रहती उस समय खांसी और सर्दी और ये एलर्जिक रिएक्शंस के केसेस बहुत ऊंचे स्तर पे रहते हैं।
मैम, उनको आप निवारण के तौर पे क्या सजेस्ट करते हैं कि उन्हें क्या करना चाहिए, क्योंकि अब यहाँ से भागा नहीं जा सकता, जिनके घर यहाँ पर हैं वो निकल के जा नहीं सकते, तो एक क्या एक निवारण किया जा सकता है ताकि वो अपनी जो डैमेजेस है उसको मिनिमाइज कर सकें?
जी जी जी। डैमेजेस को तो देखिए अभी तक तो मिनिमाइज़ करने का, मास्क पहनने का हमारे पास कल्चर नहीं था, तो हम लोग प्राय प्राय जो खांसी कर या इससे आते थे उसको रुमाल रखने के लिए बोलते थे।
जी।
कुछ हद तक जो इंडस्ट्रियल है, पब्लिक सेक्टर्स है, वो लोग गुड़ वगैरह बांटते हैं ताकि जो लेवल ऑफ पोल्यूशन है लंग्स में, जो इन्फेक्शन है वो कम हो। लेकिन अभी जो लास्ट टू इयर्स में हमने ऑब्जर्व किया कोविड में, उससे मास्क पहनने से एक बहुत बड़ा चेंज आया, जो खांसी और रेस्पिरेटरी डिजीजेस और एलर्जिक रिएक्शंस में भी कम हुआ है। और क्योंकि डिस्टेंसिंग का सवाल था तो बहुत सारे इन्फेक्शस डिजीज़ में कमी आई है और ये बड़ा मार्क पॉइंट है।